तो अगर यहाँ पर आपको आपके फोन में स्प्रीन रिकॉर्डर में रिकॉर्ड करते वक्त साउंड की प्रॉब्लम आ रही है या फिर कोई रिकॉर्डिंग की प्रॉब्लम आ रही है ठीक से रिकॉर्ड नहीं हो रहा है तो यहाँ पर मैं आपको उसका सेलुशन बताऊंग विडियो बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए तो सबसे पहले आपको अपने फोन की सेटिंग्स में यहां से आ जाना है और उसके बाद यहां पर आप देख पाएंगे एप एपस एन नौटिफिकेशन तो वहां पर जाकर आपको एप इन्फो में क्लिक करना है उसके बाद यहां पर आपको ध्यान से थो यहां आपको ढूला पर सकता है अपनी रिकॉर्डर की अप्लिकेशन को तो अगर आपको ढूलने से यहां पर नहीं मिलती है आपकी अप्लिकेशन रिकॉर्डर की तो आपको ऊपर 3.पर show system एप में जाना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपने recorder की application को ढून लेना है तो यहाँ पर मैं अपने recorder की application को ढून लेता हूँ तो यही कई होगी recorder की application यही स्प्रीन recorder की application इसको यहाँ से open कर लेते हैं और सबसे पहले यहाँ पर four stop पे एक बर click कर लेते हैं उसके बाद यहाँ पे storage पे हमें जाना है और यहां से clear catch पे click करके clear catch कर लेना है और clear storage पे click कर लेना है उसके बाद back आजाना है और हमें अपनेündर को screen recorder को on करके देखना है हमारी problem solve हुई है या फिर नहीं या फिर एक बार आप अपने फोन को रिबूट करके वापस से अन कीजिए और आप देखिए आपकी प्राब्लम सॉल्फ हुई है या फिर नहीं